हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मूंग दाल से बनने वाली दो रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी और आप इसे हफ्ते में चार दिन तो बनाकर ज़रूर खाएंगे कि क्योंकि ये इतना ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होता है। इसमें ना ही मैंने सूजी का यूज़ किया है, ना ही चावल का आटा और ना ही किस मैदे का, किसी भी तरह का आटे का यूज़ इसमें हम नहीं करेंगे। और इतना ज़्यादा ये स्वादिष्ट बनता है कि अगर बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में अगर आप इसे बना कर देंगे तो बच्चे टिफ़िन बॉक्स ज़रूर फिनिश कर कर आएंगे। तो फ्रेंड्स, देर नहीं करते हैं, बनाना शुरू करते हैं। तो स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Desi Kitchen में और मैं हूँ ममता। इसे बनाने के लिए मैंने तो यहाँ पे मैं सबसे पहले पहली रेसिपी बनाऊंगी। तो इसके लिए एक बड़ा आलू लिया है मैंने और यहाँ पे मैंने उसे अच्छे से छील लिया है। उसके बाद यहाँ पतले पतले स्लाइस पे मैंने कट कर लिया है। तो आप देख सकते हो जिस तरह से मैंने कट किया है उसी तरह से कट कर लेना है। उसे मैंने पानी में डाल के रखा है ताकि वो काले ना पड़े। यहाँ पे मैंने दो कप मूंग दाल लिया है, इसे ओवरनाइट के लिए सोक कर लिया था। आप दो से तीन घंटे भी अगर सोक करोगे तो ये बहुत अच्छे से फूल जाता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे मिक्सी में डाल देंगे। मिक्सी में डालने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा एक ग्रीन चिली हम ऐड कर देंगे। तो ग्रीन चिली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा कम कर सकते हैं। आधा इंच अदरक का टुकड़ा है वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी और एक चम्मच मैंने इसमें ज़ीरा ऐड किया है। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। उसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो हमें इसे बिल्कुल पतला ग्राइंड करके रेडी करना है। बिल्कुल ये इसमें छोटे दाने बिल्कुल नहीं होने चाहिए। और इसमें अगर आपको पानी की ज़रूरत लगे तो एक चम्मच या दो चम्मच पानी डालकर आप इसे ग्राइंड कर लें। और हमें इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, हमें इसे थोड़ा थिक ही बना के रेडी करना है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसे ग्राइंड कर लिया है। एक बड़े से बाउल में मैं इसे निकाल लेती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। अब हमें क्या करेंगे, इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने नमक ऐड कर दिया है और कटा हुआ हरा धनिया हम इसमें ऐड कर देंगे। और बाकी कोई भी मसाले हैं मैंने इसमें ऐड नहीं किए हैं, क्योंकि मैंने अदरक और मिर्ची मैंने ग्राइंड कर लिया था, तो इसमें और भी कोई मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होता है। तो ये देखिए बहुत अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। अगर फ्रेंड्स आपको पसंद है तो आप थोड़ा सा चिली फ्लेक्स आप डाल सकते हो और यहाँ पे सफ़ेद तिल भी आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो। ये बिल्कुल ऑप्शनल है दोनों चीज़ें, मैंने थोड़ा-थोड़ा ऐड कर दिया है। उसके बाद क्या करेंगे, जो हमने आलू की स्लाइस कट करके रखी थी इसके में क्या करेंगे, हम अच्छे से इसे कोट कर लेंगे। तो आप देख सकते हो बस इसी तरह से हमें कोट कर लेना है और बिल्कुल एकदम हमें इसे थोड़े से ऑयल में इसे अलट पलट कर हमें इसे फ्राई कर लेना है। फ्रेंड्स, इसका टेस्ट बिल्कुल अलग आता है। जैसे आप, अ, पकौड़े वगैरह बनाते हो बेसन के घोल में, लेकिन अगर आप इस तरह से मूंग के दाल के घोल में अगर आप इस तरह से पकौड़े बनाओगे, इसका स्वाद बिल्कुल अलग होता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा ये अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, अब पहली रेसिपी तो मैंने आपको बता दी, ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा लगता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। मैंने इसमें स्पाइसेस और वगैरह बच्चों के अकॉर्डिंग ही ऐड किया है, बहुत ज़्यादा मैंने ऐड नहीं किया है। आप चाहो तो इसमें ज़्यादा कम अपने अकॉर्डिंग आप इसमें कर सकते हो।
तो हमारी पहली रेसिपी बन के रेडी है। दूसरी रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पे मूंग दाल को जिस तरह से मैंने पहले ग्राइंड किया मिर्ची, जीरा और अदरक के साथ, उसी तरह से मैंने ग्राइंड कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे कुछ मैंने सब वेजेस लिए हैं, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे शिमला मिर्च, प्याज और यहाँ पे मैंने टमाटर लिया है और ग्रीन चिली मैंने बिल्कुल बारीक चॉप करके सभी को रखा था, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और उसके बाद सभी को बहुत अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो फ्रेंड्स, वेजीज़ के साथ इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बन के रेडी होता है। तो आप इसे इस तरह से ज़रूर बनाएं। उसके बाद मैंने धनिया पत्ती, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दिया और सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें भी मैं थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स आधा चम्मच और आधा चम्मच मैं यहाँ पे सफ़ेद तिल ऐड करूँगी। तो सफ़ेद तिल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है फ्रेंड्स, इसलिए आप ऐसे तो कोई खा नहीं पाता है, तो आप इस तरह से किसी किसी चीज़ में आप ऐड कर दें जिसकी बेनिफिट आपको बॉडी को मिलती रहे। और इस तरह से मैंने एक यहाँ पे घोल बना के रेडी कर लिया है। यहाँ पे एक ब्रेड लिया है मैंने, उसके ऊपर मैं क्या करूँगी, यहाँ पे ग्रीन चटनी को मैं स्प्रेड कर दूँगी। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ग्रीन चटनी आप लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, लेकिन ग्रीन चटनी अगर आप लगाते हो फ्रेंड्स तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और चटपटा बन के रेडी होता है। तो इस तरह से मैंने लगा लिया। एक पैन में मैंने दो चम्मच ऑयल लगा दिए, अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और जो घोल हमने बना के रखा था उसके ब्रेड के ऊपर मैं चारों तरफ बहुत अच्छे से उसे एक तरफ से मैं उसे कोट कर दूंगी और इसे पलट कर क्या करूंगी, पैन में डाल दूंगी। उसके ऊपर से भी हम घोल को अच्छे से इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। तो आप देख सकते हो मैं किस तरह से इसे स्प्रेड कर रही हूँ। बस उसी तरह से हमें स्प्रेड कर लेना है, चारों तरफ अच्छे से हमें इसे कोट कर देना है, कवर कर देना है बिल्कुल। इस तरह से हमें साइडों से अच्छे से मैं क्या करूँगी, इसे सेट कर दूँगी। और उसके बाद इसे हम थोड़ा सा ऑयल इसके चारों तरफ हम लगा देंगे और इसे हम ढक कर पकाएंगे ताकि ऊपर से जो हमारा ये नाश्ता है ऊपर से भी अच्छे से सीख सके, पक जाए। उसके बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर भी स्प्रेड कर देंगे और इसे हम टर्न कर देंगे। टर्न करने से और ये देखिए फ्रेंड्स, ये ऊपर से नीचे से ये कितना अच्छा सा कलर आया है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये रास्ता बन के रेडी होता है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में फटाफट सुबह में आप इसे बना के दे सकते हो और बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी भी है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप बनाएं और इस तरह से करके मैंने सभी बना लिए। तो यहाँ पे भी मैंने सॉस लगाया है, जैसे मैंने वहाँ पे ग्रीन चटनी लगाई थी तो उस तरह से आप यहाँ पे सॉस का भी यूज़ कर सकते हो, टमाटो केचप। और उसके बाद इसके ऊपर आप इस तरह से आप इसके रख कर और चारों ओर अच्छे से आप इसे कवर कर दें और थोड़ा सा ऑयल के साथ इसे अलट पलट कर क्रिस्पी होने तक बिल्कुल आप इसे सेक लें। और बहुत ही ज़्यादा ये चटपटा सा हमारा ये नाश्ता बन के रेडी होता है और खाने में भी फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। इस तरह से करके अलट पलट कर एकदम आप घी में या बटर में आप इसे अलट पलट कर सेक सकते हो। और यहाँ पे बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। तो ये देखिए मैं इसे कट भी कर ले रही हूँ और बहुत ही ज़्यादा ये मूंग दाल का हमारा सैंडविच बन के रेडी है। और यहाँ पे आलू के पकौड़े मैंने मूंग दाल में जो बनाए हैं बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरह से बनाएं और इन्जॉय करें। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी, मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। तो फ्रेंड्स, ये जितना ज़्यादा देखने में अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप जिस तरह से ये बेसन में के पकौड़े बनाते हो, इसका टेस्ट बिल्कुल अलग होता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, आपको ज़रूर पसंद आएगा। बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी भी हो जाता है और खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और ये मूंग दाल का जो सैंडविच है फ्रेंड्स, ये तो माइंड ब्लोइंग, ये इसका भी टेस्ट एकदम अलग आता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसे हफ्ते में चार दिन तो आप इसे ज़रूर बना के खाओगे। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कौन सी रेसिपी आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care friends.